नमस्कार दोस्तो वाइपेल 21 के दूसरे फेस का दूसरा मुकाबला कुलकता नाइट राइडर और रोयल चलेंजर बैंगलोर के बीज खेला गया जहां दोस्तो बिराट कोहली से बहुत उमीदे थीं क्योंकि बतादू कि मैथ से पहले जिस तरीके का उनका संसनिक खेज फैसल आया था कि अब वो इस सीजन के बाद रोयल चलेंजर बैंगलोर की कपतानी छोड़ देंगे लेकिन बैंगलोर के तरफ से वो खेलते हुए नजराएंगे लेकिन अब वो इस सीजन के बाद बैंगलोर की कभी भी कपतानी करते हुए नहीं नजराएंगे बहुत क्रिकेट एक्सपर्ट का एक कहना था कि ये फैसला बीच सीजन में लेना जो की अच्छा परदर्शन कर रही थी रोयल चलेंजर बैंगलूर ये फैसला बिल्कुल गलत है और आज दोस्तों ऐसा ही हमें देखने को मिला कोलकाता के खिलाफ मुकावले में वो तौस जरूर जीते हैं और करते हैं बल्लेवाजी करने का फैसला और जिस तरह की की उनकी बैटिंग दिखती है वो बिल्कुल कॉन्फिडेंस नहीं नजराते और केवल चार बॉल में पांच रन बना कर प्रसिद कृष्णा की गेन पर एल बे डबलू आउट हो जाते हैं और बिराट कोली ही क्या दोस्तो बड़े बड़े नाम आपको नजराएंगे इस पैरिश में एबी डिवी लियर्स ग्लेन मैक्सविल देवजद पडिकल ऐसे ऐसे नाम नाम बड़े लेकिन दर्सन छोटे बिल्कुल आज कोलकता के खिलाप मुकावले में किसी भी का बला नहीं चला और यही कारण रहा कि इतना कम स्कूर बना पाई रॉयल चलेंजर बैंगलूर्ट अब देखना ये होगा कि किस तरीके से वो आगे अपना intent दिखा पाते हैं बिराट कोहली और Royal Challenger Bangalore क्योंकि अभी भी वो qualify कर सकते हैं और तीसरे पैदान पे हैं कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है लेकिन जिस तरीके का फैसला लिये हैं बिराट कोहली वो टीम के management पर और